Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कृष्णिका के बारे में, यानी ब्लैक बॉडी के बारे में आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों, ब्लैक बॉडी है वो क्या होती है? एक ऐसा पिंड या वस्तु जो अपने पृष्ठ पर आपतित सभी तरंगदैर्ध्य विकिरणों को पूर्णतः अवशोषित कर लेती हैं, आदर्श कृष्णिका कहलाती है, आइडियल ब्लैक बॉडी कहलाती है। यानी कि दोस्तों, कोई पिंड है या कोई वस्तु है, उस पर कोई तरंगदैर्ध्य की किरण है वो डाली जाती है तो पूर्णतः अवशोषित हो जाती हैं। तो ये क्या कहलाता है? एक आदर्श कृष्णिका का जो आइडियल ब्लैक बॉडी है वो कहलाता है। अर्थात सभी तरंगदैर्ध्य के लिए कृष्णिका के अवशोषण गुणांक का मान इकाई होता है। यह इंपॉर्टेंट है कि अवशोषण गुणांक का मान इकाई होता है। आदर्श कृष्णिका की कल्पना के लिए एक कोटर का विचार किया जाता है, यानी एक कोटर तैयार किया जाता है जिसका ताप नियत होता है, निश्चित होता है, जिसके अंदर की दीवारें काली होती हैं और इस कोटर की दीवार में बना एक छोटा छिद्र बाहरी प्रेक्षक के लिए कृष्णिका की भांति व्यवहार करता है। यानी इनकी दीवार है वो काली होती है और एक छिद्र होता है जिससे किरण है वो अंदर प्रवेश करती है। यानी कि दोस्तों आप समझ गए होंगे कि कृष्णिका है वो क्या होती है कि एक कोटर होता है, उसके अंदर की दीवारें है वो ब्लैक होती है, उसके अंदर एक छिद्र होता है जिससे प्रकाश किरण है वो अंदर की तरफ प्रवेश करती हैं। वो प्रकाश किरण अंदर ही अंदर परावर्तित होती हैं और जो कोटर होता है उसके अंदर ही रहती हैं। एक समय ऐसा भी आता है कि वो किरण बाहर उस छिद्र से बाहर है वो उत्सर्जित हो जाती हैं। तो दोस्तों ये कृष्णिका है, इसके बारे में हम आगे देखें, इनके ग्राफ है वो देखें, इनकी विशेषता रूल्स है वो भी हम आगे देखने वाले हैं। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अब हम बात करें ग्राफ। ग्राफ है एक तो है वर्णक्रम ऊर्जा घनत्व के बारे में, यू और लेमड़ा दिए गए हैं, स्वेच्छ मात्रक हैं और एक तरंग दैर्ध्य के बीच में है। यानी ऊर्जा जो घनत्व है और तरंग दैर्ध्य के मध्य जो फर्स्ट ग्राफ है ए, उसमें देखिए तापमान जो टी वन है वो हाईएस्ट है सबसे पहले, फिर टी टू है वो इससे कम है, टी थ्री है वो इसके बाद में ज़्यादा है वो हुआ है, तो टी थ्री है वो कम है। अगला बी ग्राफ है वो देखते हैं ऊर्जा घनत्व और आवृत्ति के मध्य। तो देखिए टी वन का मान पहले नहीं बढ़ा है, बाद में आगे जाकर के है वो टी वन का मान हाईएस्ट है, उसके बाद में टी टू है, टी थ्री है। तो इस तरह से भिन्न भिन्न तापों पर कृष्णिका विकिरण का जो ग्राफ है उसमें दिया गया वर्णक्रमीय ऊर्जा उत्सर्जन क्षमता ई ऊर्जा घनत्व और तरंगदैर्ध्य के मध्य है, एक ऊर्जा घनत्व और आवृत्ति के मध्य है। दोस्तों ये ग्राफ आपको समझ में आ गए होंगे। अब देखते हैं हम कृष्णिका की विशेषता।
कृष्णिका की विकिरण और ऊर्जा वितरण की विशेषता के बारे में हम देखें तो प्रत्येक ताप पर फर्स्ट विशेषता है, प्रत्येक ताप पर कृष्णिका से प्रत्येक तरंगदैर्ध्य के विकिरण उत्सर्जित होते हैं और लेकिन भिन्न भिन्न तरंगदैर्ध्य के विकिरणों की मात्रा भिन्न भिन्न होती है, अतः कृष्णिका के विकिरणों का ऊर्जा वितरण सतत होता है। यानी कि दोस्तों इसका कहने का मतलब यह है कि जो प्रत्येक तरंगदैर्ध्य विकिरण होती है वो उत्सर्जित होती हैं, ओके, और लेकिन भिन्न भिन्न तरंगदैर्ध्य विकिरणों की मात्राएं भी भिन्न भिन्न होती हैं। अगर कोई किरण है उसकी तरंगदैर्ध्य अलग अलग है तो जो उत्सर्जन की जो मात्रा है वो भी भिन्न भिन्न होगी। जो ऊर्जा वितरण है वो सतत होता है, समान होता है। अगला दो नंबर विशेषता है, कृष्णिका के ताप वृद्धि से प्रत्येक तरंगदैर्ध्य के विकिरणों की मात्रा में वृद्धि होती है। यानी कि दोस्तों अगर कृष्णिका के अंदर ताप बढ़ाया जाए तो जो विकिरण है उनकी मात्रा में वृद्धि होगी, वो जो विकिरण है वो बढ़ जाएगी। अगला तीन नंबर है, किसी निश्चित ताप पर तरंगदैर्ध्य में वृद्धि होने से वर्णक्रमीय उत्सर्जन क्षमता ई लेमड़ा का मान पहले बढ़ता है तथा एक विशिष्ट तरंगदैर्ध्य पर लेमड़ा एम पर उच्चतम मान ई लेमड़ा एम प्राप्त होता है और फिर तरंगदैर्ध्य में और वृद्धि होने से इनका मान घटता जाता है। यानी कि दो, दोस्तों पहले तापमान बढ़ता है फिर कम होता है, ओके। उसके बाद में है कृष्णिका की अधिकतम वर्णक्रमीय उत्सर्जन क्षमता के संगत तरंगदैर्ध्य का मान ताप वृद्धि से लघु तरंगदैर्ध्य की ओर विस्थापित होता है। यानी कि अधिकतम वर्णक्रमीय उत्सर्जन हो रहा है, वहाँ से जो संगत तरंगदैर्ध्य का ताप में अगर वृद्धि करे तो जो छोटी तरंगदैर्ध्य है वो विस्थापित हो जाएगी, उसकी तरफ विस्थापित हो जाएगी छोटी तरंगदैर्ध्य उसकी तरफ। अर्थात लेमड़ा एम का मान कृष्णिका के ताप टी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर एक रूल है वो फॉलो किया गया है, अर्थात लेमड़ा एम तथा ताप टी का गुणनफल नियत रहता है। तो ये रूल क्या है, यानी कि जो लेमड़ा एम का मान है वो ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है। देखिए लेमड़ा एम व्युत्क्रमानुपाती वन अपॉन टी और लेमड़ा एम टी बराबर बी है, वो एक नियतांक आ गया। यहाँ बी एक नियतांक है जो वीएन विन नियतांक कहलाता है। दोस्तों ये विन विस्थापन नियम है, वो बताया गया है कि लेमड़ा एम के व्युत्क्रमानुपाती टी है तो वो विन का विस्थापन नियम कहलाता है। और बी का मान होता है two point eight nine eight into दस की पावर माइनस तीन एम के। अगले पांच नंबर विशेषता है कृष्णिका से उत्सर्जित तरंगदैर्ध्य लेमड़ा एम के संगत इसकी अधिकतम वर्णक्रमीय उत्सर्जित क्षमता ई लेमड़ा एम या वर्णक्रमीय ऊर्जा घनत्व है you lambda का मान ताप टी के पंचम घात टी की पावर पाँच के अनुक्रमानुपाती होता है। अर्थात दोस्तों ई लेमड़ा एम ऊर्जा घनत्व है वो जो अनुक्रमानुपाती है टी फाइव, टी की पावर फाइव के, तो ये भी एक रूल है वो दिया गया है। अगला जो छः नंबर विशेषता है, किसी दिए गए ताप टी पर कृष्णिका की ऊर्जा वितरण आरेख ई लेमड़ा तथा तरंग दैर्ध्य लेमड़ा एक्स के मध्य का क्षेत्रफल उसकी कुल उत्सर्जन क्षमता ई के बराबर होता है तथा ये ताप की चतुर्थ घात टी की पावर फोर के अनुक्रमानुपाती होता है। यानी कि दोस्तों ई समानुपाती टी की पावर फोर, ई बराबर जो समाकलन किया गया है ई लेमड़ा डी लेमड़ा, तो यहाँ पर आएगा ई बराबर सिग्मा टी की पावर फोर। यानी कि दोस्तों ई बराबर सिग्मा टी की पावर फोर है तो यहाँ पर सिग्मा है वो एक नियतांक है जो स्टीफन नियतांक कहलाता है और इसे स्टीफन वोल्ट वोल्टजमान नियत नियम है वो भी बोला जाता है। ई बराबर सिग्मा टी की पावर फोर, इसका मान होता है, सिग्मा का मान होता है पाँच पॉइंट छः सात इंटू दस की पावर माइनस आठ डब्लू अपॉन एम स्क्वायर के फोर होता है। यानी कि दोस्तों सिग्मा का मान दिया गया है वो पाँच पॉइंट छः सात इंटू दस की पावर माइनस आठ है, वो आप याद रख सकते हैं। दोस्तों कृष्णिका के बारे में आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट के अंदर जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लें। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो। इसी तरह के टॉपिक, इसी तरह के वीडियो आप देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर जुड़ें।